दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। RRB ALP एग्ज़ाम के लिए साइंस के हम लोग टॉप 200 क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है? ऑप्शन डी DDT। बाकी के तीन हैं जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड वायु प्रदूषक है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी है और कार्बन डाइऑक्साइड भी है। अगला है, प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई तो किस में हुई? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, जल में हुई थी। अगला, जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन कीजिए। सत्यापन किसने किया? तो ऑप्शन डी ओपेरिन ने किया था। अगला, पौधे के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त होती है? तो ऑप्शन बी बीजों से प्राप्त होती है। अगला, निकोटीन पाया जाता है, निकोटीन किस में पाया जाता है? तो ऑप्शन बी तंबाकू में पाया जाता है। अगला, कीटभक्षी पौधा है, तो इसमें से कौन सा है? ऑप्शन बी ड्रोसरा, ये आपका कीटभक्षी पौधा है। अगला, डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार जो है वो किसको मिला था? तो ऑप्शन ए वाटसन एवं क्रिक को मिला था। नेक्स्ट है, आनुवांशिकता के जन्मदाता कौन है? तो ये हो जाएंगे option D Gregor John Mendel. अगला है, आलू क्या है? आलू की बात करें तो ये है ऑप्शन बी एक तना है। अगला, चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया, किसने तैयार किया? ऑप्शन बी डॉक्टर जेनर ने तैयार किया था। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पर काबू पा लिया गया है? तो ऑप्शन ए टीबी पर काबू पा लिया गया है। अगला, भारत के लोगों की वसा में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? ऑप्शन बी एक से तीस पीपीएम डीडीटी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है आपका। नेक्स्ट है, प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरकटिन प्राप्त होता है, तो ऑप्शन बी नीम से प्राप्त होता है। अगला, एंटीबायोटिक होती है तो क्या होती हैं? ऑप्शन बी दवाएं होती हैं। अगला, निम्नलिखित में कौन दूध को दही बनाता है? तो ऑप्शन बी लैक्टोबैसिलस। अगला, इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है, तो ऑप्शन बी स्वाइन फ्लू।
नेक्स्ट, राडार का आविष्कारक कौन था? तो ऑप्शन ए रॉबर्ट वाटसन। अगला है मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा यकृत। अगला है निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? Option D vitamin B twelve. अगला इनमें से रक्तदाब का मापक यंत्र जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन सी स्फिग्मोमैनोमीटर। अगला है विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो ऑप्शन ए यूरेनियम धातु का उपयोग होता है। नेक्स्ट है लोलक की कालावधि, तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। अगला चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो ऑप्शन सी उत्तर। नेक्स्ट है श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो ऑप्शन बी तंतु को गर्म करके पैदा करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसी होती हैं? तो ऑप्शन डी चंद्रमा से होती हैं। अगला है कमरे को ठंडा किया जा सकता है, तो कैसे किया जा सकता है? तो ऑप्शन बी संपीड़ित गैस को छोड़ने से कमरे को ठंडा किया जा सकता है। अगला है प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है? तो ऑप्शन ए एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। नेक्स्ट, सूर्य ग्रहण तब होता है जब, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए चंद्रमा बीच में हो। अगला, सबसे छोटा दिन कब होता है? कब होता है? तो ऑप्शन ए बाईस दिसंबर को होता है। अगला है सोने को घोला जा सकता है किसमें? ऑप्शन सी तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल में घोला जा सकता है। अगला चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? Option C potassium cyanide K C N. अगला हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनता है? पानी। अगला है मायोग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या बन जाएगा? ऑप्शन डी लोहा होता है। अगला एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? तो ऑप्शन सी एक पेड़ से मिलती है एस्पिरिन। अगला है पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण है? तो ऑप्शन डी तांबा और जस्ता।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की जो त्वचा है वो क्यों जल जाती है? इसका मेन रीज़न है ऑप्शन बी, क्लोरीन के कारण जल जाती है। अगला है, जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब क्या होता है? ऑप्शन सी, तीस प्रतिशत ऊष्मा की हानि होती है। अगला, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? तो शक्कर के किण्वन से बनता है option A ethyl alcohol. Next है, अम्ल वर्षा होती है, तो ऑप्शन ए कारखानों से अम्ल वर्षा होती है। नेक्स्ट है, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक उपयोग करेंगे? तो ऑप्शन ए नाइट्रोजन। अगला, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? ऑप्शन बी, इसका भार बदल जाएगा परंतु जो द्रव्यमान है वो नहीं बदलेगा। अगला है, आप लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट में फर्श पर आपके भार द्वारा रा, द्वारा रहा बल क्या होगा? ऑप्शन बी, लिफ्ट के 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है आपका। आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो ऑप्शन डी, टिन और सीसे की एक मिश्र धातु से। अगला, पीतल के बर्तनों को कलाई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड मतलब एन एच फोर सी एल चूर्ण से निकलने वाला धुआं है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर बनेगा। क्या है? अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अगला, जस्ते के एक आयतन भाग जिसका घनत्व जो है इकहत्तर सौ किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब को दो आयतन भाग तांबा जिसका घनत्व है नवासी सौ किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब से मिलाने पर पीतल बनता है, तो पीतल का घनत्व क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी तिरासी हज़ार किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। अगला, अल्कोहलिक खमीर का आखिरी उत्पाद या प्रोडक्ट क्या है? तो option C ethyl alcohol. Next, hydrochloric acid कांच की बोतल में नहीं रखा जाता क्योंकि वह अभिक्रिया करता है। किससे करता है? ऑप्शन डी कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से करता है। अगला, वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु है। तो ऑप्शन ए तांबा। अगला, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? तो गैस का नाम आपका क्या हो जाएगा?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी एथिलीन व एसिटिलीन। अगला है विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन है एक, नाइट्रोग्लिसरीन एक है क्या? तो ऑप्शन डी एक एस्टर है। अगला है जस्ते को एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में क्या होगा? ऑप्शन सी बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है। अगला वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती? तो ऑप्शन डी रेडॉन। ओके, तो वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती? देखिए हीलियम होती है, आर्गन होती है, नियॉन भी होती है। अगला शुष्क बर्फ क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन खून के जमने में आवश्यक होता है? तो ऑप्शन डी विटामिन के। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? तो इसमें हार्मोन हो जाएगा ऑप्शन सी इंसुलिन हार्मोन। बाकी के तीन आपके हार्मोन नहीं हैं। अगला है विकास का कारण क्या है? विकास का कारण क्या होता है? ऑप्शन सी पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन। नेक्स्ट क्लोरोफिल में कौन सी धातु का आयन पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी मैग्नीशियम एमजी। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग जो है वो नहीं है? तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन सी सामने वाले चपट दांत जिनको कहते हैं कृंतक। बाकी के तीन हैं कर्णपाली की कर्णाभ मांसपेशियां और वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स और निक्टिटेटिंग पर्दा। अगला शर्कराओं में सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? तो देखिए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए फ्रक्टोज। अगला इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार जो है वो किसने किया था? तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन ए राइट ब्रदर्स। अगला टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो ऑप्शन डी गैलीलियो ने की थी। अगला निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी बीटा किरण। अगला दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं?
ऑप्शन बी तरंग दैर्ध्य। अगला है, पदार्थ के संवेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो देखिए P बराबर होता है एम बी। तो कौन सी भौतिक राशि प्राप्त करेंगे पदार्थ के संवेग के अनुपात से? तो P अपान यहाँ पे एम बी एम आ सकता है, बराबर V हो जाएगा। तो कौन सी भौतिक राशि प्राप्त करेंगे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी द्रव्यमान। यहाँ आपका P अपान B बराबर M हो जाएगा। अगला है बल गुणनफल किसके होता है? तो F बराबर एम ए, ऑप्शन बी द्रव्यमान और त्वरण के। अगला निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो इसका आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी आयतन। बाकी के तीन है विस्थापन, बल और वेग। अगला एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है, तो ऑप्शन सी एक किलोमीटर में होते हैं एक हज़ार मीटर। अगला है त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र क्या होगा? तो ऑप्शन सी त्वरण हो जाएगा वेग परिवर्तन की दर बटे समयांतराल, v minus U upon T. अगला है सल्फर हेक्साफ्लोराइड अणु का जो आकार है वो कौन सा है? तो ऑप्शन बी अष्टफलकीय। अगला है एक तत्व एक्स की बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन हैं, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा? तो इसका आंसर आपका क्या बनेगा? Option D X H four. अगला तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म जो है वो क्या है? ऑप्शन ए बेसिक और एसिडिक। अगला जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन हो दो इलेक्ट्रॉन हो उस तत्व की द्रव्यमान संख्या जो है वो कितनी होगी? तो ऑप्शन बी चार। अगला निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक संरूपण धातु तत्वों के लिए होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा दो कमा आठ कमा आठ कमा दो। अगला निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? तो ऑप्शन बी अंडवाहिनी में। नेक्स्ट है थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन ए टी एस एच। अगला कशेरुक रज्जु में में से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं? तो ऑप्शन सी इकतीस जोड़ी। नेक्स्ट है प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो ऑप्शन सी कशेरुक रज्जु में है।
अगला, निम्न में से कौन सा धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी टंगस्टन। नेक्स्ट, निम्न में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? तो किसको कहते हैं? ऑप्शन सी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। अगला, निम्न धातुओं में से कौन सामान्य ताप पर द्रव है? तो ऑप्शन बी पारा, जिसको कहते हैं मरकरी, इसका सिंबल होता है एच जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सौर ऊर्जा निम्न में से किससे प्राप्त होती है? तो ऑप्शन सी सूर्य से प्राप्त होती है। अगला, निम्न में से कौन सी धातु अर्धचालक के रूप में ट्रांजिस्टर में प्रयोग होता है? तो ऑप्शन बी जर्मेनियम। अगला है टर, टरबाइन एवं डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करते हैं? तो ऑप्शन सी मैकेनिकल ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा। अगला, पढ़ने में काम आने वाले ग्लास लेंस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी उत्तल। नेक्स्ट, निम्न में से सबसे सख्त जो है वो कौन है? तो ऑप्शन है हीरा। अगला, ठोस कपूर से कपूर बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन डी ऊर्ध्वपातन कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न पदार्थों में से कौन सा पदार्थ खाने की वस्तुओं के परिरक्षण में प्रयोग होता है? तो ऑप्शन सी सोडियम बेंजोएट। अगला, डॉक्टर द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी नाइट्रस ऑक्साइड। अगला, वाहनों से निकलने वाली गैस जो है वो कौन सी है? तो option B carbon monoxide CO। अगला है, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः है। Option C methane. नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयुक्त होता है? तो ऑप्शन है वनस्पति तेल। अगला है, मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं। तो ऑप्शन ए डायलिसिस कहते हैं। अगला है विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में जरूरी होता है। तो ऑप्शन सी विटामिन सी।
अगला, निम्न में से किसकी कमी से मधुमेह होता है? तो ऑप्शन डी इंसुलिन की कमी से। अगला, पौधों एवं पेड़ों को खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ऑप्शन डी फोटोसिंथेसिस। अगला, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने के लिए उत्तरदायी पदार्थ है। तो ऑप्शन सी एंजाइम। अगला, प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया? ऑप्शन बी 19 अप्रैल 1975 ईस्वी में। नेक्स्ट है, इनसैट टू ए कब छोड़ा गया? तो ये छोड़ा गया तो ऑप्शन सी 10 जुलाई उन्नीस सौ बानवे। अगला है, पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो इसका हो जाएगा चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। नेक्स्ट है, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लाते हैं कौन सा दर्पण? ऑप्शन ए अवतल दर्पण। अगला है, दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देता है? यह दिखाई नहीं पड़ेगा। ओके, 12 बजे। नेक्स्ट है, दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं, तो क्या काम में लेते हैं? ऑप्शन सी उत्तल लेंस को काम में लेते हैं। अगला है, फ्यूज का सिद्धांत है, कैसा है? ऑप्शन सी विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। अगला है, प्रकाश का शून्यावकाश में वेग अनुमानता है, तो ऑप्शन बी तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। नेक्स्ट है, धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है? Option B N A two C O three sodium carbonate. अगला है, शुष्क बर्फ है, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अगला, रासायनिक उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तो H two S O four, option C is right answer. अगला है, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं, कौन कौन से कण होते हैं? ऑप्शन ए प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। अगला, निम्न गैस को अश्रु गैस की तरह काम में लेते हैं, तो इसका आंसर बनेगा option B S O two sulphur dioxide. अगला, किस धातु से बनाया हवाई जहाज तथा रेल डिब्बे में पुर्जे के काम में लिया जाता है? तो ऑप्शन सी एल्यूमिनियम। अगला, आंतों में रोग के निदान में निम्न किरणों का उपयोग किया जाता है, तो ऑप्शन ए एक्स किरणों का। अगला, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था, तो ऑप्शन बी खुराना ने किया था। अगला है, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया?
तो ये समझाया था ऑप्शन डी लैमार्क ने समझाया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो option D carbon dioxide CO2। अगला, निम्न रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता होता है, तो ऑप्शन बी ओ। अगला है पुरुष जीन संगठन होता है, संगठन होता है, ऑप्शन बी एक्स वाई। अगला है प्रकाश संश्लेषण होता है, कब होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा केवल दिन में होता है। अगला प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है, तो ऑप्शन सी तरंग एवं कण के समान। अगला सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय है लगभग कितना समय है? ऑप्शन सी 8.3 मिनट। अगला ध्वनि का वायु वेग अनुमानता है कितना है? ऑप्शन बी 332 मीटर प्रति सेकंड। अगला पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो ऑप्शन बी 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर। अगला है सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, तो ऑप्शन बी सन 1930 में। नेक्स्ट है दूध उदाहरण है एक, किसका उदाहरण है दूध? तो ऑप्शन सी इमल्सन का उदाहरण है। अगला है एक पिकोग्राम बराबर होता है, एक पिकोग्राम किसके बराबर होगा? ऑप्शन सी दस की घात माइनस बारह ग्राम के। अगला स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है, तो क्या बढ़ाई जाती है? तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर बनेगा। ऑप्शन डी में क्या है? क्रोमियम की मात्रा बढ़ाई जाती है। अगला है घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं क्योंकि, इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं। नेक्स्ट है क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है किसमें होता है? ऑप्शन सी रंगीन पदार्थों के प्रभाव आसमान में। अगला निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित है? तो ऑप्शन आपका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी एसिटिक अम्ल। नेक्स्ट है प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी का सूत्र क्या होता है? तो इसका बनेगा answer option B C S O four और एच टू ओ आगे लगा हुआ है मल्टीप्लाई में। अगला निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं है?
तो ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए हीरा में कार्बन होता है, कोयला में भी, और ग्रेफाइट। ये हीरा और कोयला इसमें कार्बन तो होता है, ग्रेफाइट भी देखिए कोयले का कार्बन का अयस्क है कोयले का। अगला, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है किसके द्वारा? तो ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है। अगला, विटामिन सी का रासायनिक नाम है तो क्या है? Option A ascorbic acid, ascorbic अम्ल। अगला, निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है? तो ऑप्शन डी हेमेटाइट। अगला, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, अपघट्य होता है तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर। अगला है, यदि एक ऐनक के लेंसों की शक्ति दो डायोप्टर हो तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी? तो इसका देखिए सी वाला बनेगा आंसर। सी में क्या है? सी में है पचास सेंटीमीटर। अगला है, सौ वाट का बिजली का बल्ब यदि दस घंटे जले तो बिजली का खर्च क्या होगा? तो ऑप्शन बी एक यूनिट। अगला है, भारी पानी वह होता है तो क्या होता है भारी पानी? तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप्स ले लेता है। अगला, ठंड के दिनों में लोहे के गुटकों और लकड़ी को प्रातःकाल छुएं तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है क्योंकि? मेन रीज़न है इसका ऑप्शन बी, लकड़ी की तुलना में लोहा ऊष्मा का अच्छा चालक है। अगला है, हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक होती है वह है? Option D nitrogen. अगला, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है? ऑप्शन सी बृहस्पति। अगला, सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा? ऑप्शन सी सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। अगला है, परमाणु नाभिक के अवयव हैं तो ऑप्शन सी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अगला है, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन है तो ऑप्शन ए एलिथ्रीन। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन, किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें? ऑप्शन बी आपका राइट आंसर बनेगा। प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। अगला, बीस वर्ष की आयु में मानव में शरीर मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होती है लगभग?
तो 206 होती है गाइस एक्चुअल में, लेकिन तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ओके, अगला है, स्त्रियों की तुलना में पुरुष वर्णांधता से अधिक पीड़ित हो सकते हैं क्योंकि? ऑप्शन सी उनमें केवल एक एक्स क्रोमोसोम होता है। अगला है एच आई वी द्वारा होने वाला रोग है, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी एड्स। अगला, बिजली की खपत किसके मापन पर आधारित होता है? तो ऑप्शन ए केवल एक, मतलब बाट पर आधारित होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है? तो ऑप्शन ए सौर ऊर्जा। अगला, रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है। उपरोक्त सभी अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें। अगला, जल की स्थायी कठोरता का कारण क्या है? तो ऑप्शन बी कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी है? तो ऑप्शन बी यूरेनियम। नेक्स्ट है, हास्य गैस क्या है? हास्य गैस जो होती है आपका आंसर बनेगा ऑप्शन डी नाइट्रस ऑक्साइड होती है। अगला है, प्रतिवर्ष पाँच लाख भारतीय एक रोग से मरते हैं, इसकी पहचान करें। तो ऑप्शन डी क्षय रोग से मरते हैं। अगला, जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम क्या होंगे? द्वितीयक उपभोक्ता हैं। नेक्स्ट है, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी स्तनी में किए जाते हैं। अगला है, अपमार्जक क्या है? अपमार्जक की बात करें तो ऑप्शन डी शोधन अभिकर्ता। अगला है, आर्कियोप्टेरिक्स है, तो ऑप्शन है जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी। अगला, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग है, तो ऑप्शन है पुष्प। नेक्स्ट, किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है? तो ऑप्शन सी सोयाबीन। अगला, सबसे लंबा जीवित वृक्ष है, तो ऑप्शन बी सिकोआ। अगला है, वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम दो लाख वर्ष पूर्व हुआ था। इस युग में प्रोटोजोआ, शैवाल एवं जीवाणु था। तो ऑप्शन बी बीस हजार पूर्व वर्ष, दो लाख वर्ष पूर्व।
अगला देख लेते हैं, सर्वदाता वर्ग के रक्तदाता का रक्त ग्रुप होता है, क्या होता है? Option C O. नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है आपका। एस्पिरिन है, एस्पिरिन क्या है? एंटीपायरेटिक। अगला, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, तो ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four. अगला है डायनेमो, क्या करता है डायनेमो? ऑप्शन बी यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है डायनेमो। अगला, आकाश नीला लगता है क्योंकि, क्यों लगता है? ऑप्शन बी लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती हैं। अगला, एक माइक्रोन बराबर है, किसके बराबर होता है? एक बटे एक हज़ार एम एम। नेक्स्ट है, अतिचालकता का लक्षण क्या है? अतिचालकता का लक्षण क्या है? तो ऑप्शन ए उच्च पारगम्यता, पारगम्यता। अगला है, वर्ष दीर्घतम होता है, कौन से ग्रह पर होता है? तो ऑप्शन ए प्लूटो पर होता है। नेक्स्ट है, वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण है, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन बी पृष्ठ तनाव। अगला है, कमरे में रखा रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर क्या होगा? ऑप्शन सी आप अंततः कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है आपका। किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया गया था? तो ऑप्शन बी पिच ब्लेंड। अगला, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, किस पर आधारित है? ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। नेक्स्ट है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या है? Option D C S O four का whole twice into H two O. अगला, नींबू खट्टा किस कारण होता है? तो ऑप्शन डी साइट्रिक अम्ल के कारण। अगला, वायु एक क्या है? गैसों का मिश्रण है, तो ऑप्शन सी मिश्रण है। अगला है, विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा कथन असत्य है? पहला वाला, जल में अधिक विलेय होता है, बिल्कुल गलत। बाकी के तीन सही हैं। हल्के पीले रंग का चूर्ण है, ऑक्सीकरण है और तनु अम्ल की प्रतिक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है। अगला, पारद धातु, तो ऑप्शन सी पारद युक्त मिश्र धातु होती है। अगला, जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती हैं क्योंकि?
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, वे श्वास नहीं ले पाती। अगला, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? तो नर्तन से। अगला, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो ऑप्शन सी बीस। अगला, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो ऑप्शन ए आठ। आधुनिक मनुष्य का हाल का पूर्वज है? तो ऑप्शन बी क्रो-मैग्नॉन मनुष्य। अगला, माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है इन दोनों से, मतलब बीजों से और तना काट से। अगला, अस्सी परसेंट से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ है? तो ऑप्शन डी जल। अगला, इंसुलिन प्राप्त होता है? तो ऑप्शन बी डहलिया की जड़ों से प्राप्त होता है। अगला, हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन बी जीन के संश्लेषण के लिए। अगला, संसार का सबसे बड़ा पुष्प है? तो ऑप्शन बी रेफ्लेसिया। नेक्स्ट है, तना काट आमतौर से किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन बी गन्ना। अगला मटर पौधा है, तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन ए साख। अगला विकास का मुख्य कारक है? तो ऑप्शन ए उत्परिवर्तन। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी, तो इसका क्या बनेगा? ऑप्शन ए खोखली होती है। अगला भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है, तो ऑप्शन डी पानी में चीनी का घुलना। अगला, जब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है, जब भाप गुजरती है ऊपर से, तो इसका क्या बनेगा? ऑप्शन ए एल्यूमिनियम के। अगला, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, तो लोहे और क्रोमियम का। अगला, निकोलस कोपरनिकस प्रसिद्ध हैं यह बताने के लिए कि ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते, ना कि पृथ्वी के। नेक्स्ट है, शीघ्रोत्पादी रिएक्टर है बिजली पैदा करने वाला एक नाभिकीय रिएक्टर जो बिजली उत्पन्न करता है, तो ऑप्शन सी इसके द्वारा इस्तेमाल की गई फिनाइल सामग्रियों को जलाने तथा उन्हें पुनः उपयोग करने के द्वारा। अगला, परमाणु ऊर्जा में भारतीय कार्यक्रम के जनक हैं एच जे भाभा। और आज का लास्ट है, अंतरिक्ष विज्ञान पर अनुसंधान और विकास का श्रेय जाता है बी साराभाई को। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।